तो आज हम डिसकस करेंगे दी रॉग वर्सिस ठाकिस्तान हल्क खान बाबा का अगर रेस्लिंग मैच हो जाए तो कौन इस फाइट में होगा बीनर और कौन होगा लॉस है तो पहले ही बता देते हैं दी रॉग एक डबल ववी रेस्लर है और साथ में वो एक फालीवूड एक्टर और प्रोड्यूसर भी है और वो वन ऑफ दे रिचेस्ट रेस्लर में से भी आता है और खान बाबा जो कि एक प्रोफिशनल रेस्लर भी है और एक बिस्टेसमैन भी है तो अगर इन दोनों का मैच हो जाए ना तो कौन होगा इस वाइट में विनर और कौन होगा लॉसर तो हम इन दोनों का थोड़ा सा डिटेल इन इंफोर्मेशन पहले जान लेते हैं दी रॉक का पहले फस्ट पॉइंट आता है वेट दी रॉक का वेट है 118 केजी एंड खान बाबा का वेट है 425 केजी सेकेंड पॉइंट हाइट है सो दी रॉक का हाइट आता है सिक्स पॉइंट शीक्स फूट फाइव इंज एंड खान बाबा हाइट है शीक्स पॉट प्रेंज आप बात करते हैं इन दोनों का मूव्स के बारे में तो दी रॉक का मूव है पीपल्स एल्बो दी रॉक बॉटम एंड खान बाबा का मूव है हएज ब्सक ऐंड रर्ण फर्ण खान बाबा का मूव कोड़क और धर्या कोffat मुट रड़ करें या फिर दी रॉक खान बाबा का उपर पीपल्स एलबो एंड रॉक बॉटम को लगा कर खन बाबा को इस मैच पर हड़ा देगा तो अगर इन दोनों का मैच हो जा तो दी रॉक हडाया है जॉन सीना जैसे रेसलर को इन खान बाबा डब डबल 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 ये में खान बबा का शोख जाने का बत्वो जाप पाएगा कि नहीं वह बहुत ही वह अब तक पता नहीं सबका मानना है कि डि रोक आइप बताओ कि खान अबाबा को हड़ा देगा और दि रोक रोमे रोक को हाड़ा देगा तो दि रोक तो खान बाबा को असानी से हाड़ा देगा इतना भी आसान नहीं है क्योंकि खान बाबा बहुत ही मोटा है और अगर खान बाबा दरॉक को एक धक्का मार दे तो दी रॉक थोड़ी दिर के लिए तो मिट्टी पर सोचाएगा बट फिर उठेगा और दी रॉक का रॉक बटम खान बाबा को दी रॉक आराम से उठाकर रॉक बटम भी मार सकता है और पीपल्स इलबो भी मार सकता है तो इस मैच पर 80% chance है कि Rock इस match को win कर जाए और 20% chance है कि Khan Baba इस match को win कर जाए तो आपका क्या मानना है वो मुझे comment section में बता दो और please like, share and subscribe मैं चैनल अब मैं आता हूँ और आप मैं इस video पर aim करता हूँ 300 likes तो आप जल्दी से जाकर ये मेरा aim कम्प्लीट कर दो तो प्लीस लाएम लाएम ए लाएम लाएम जड़ लाएम जड़ लाएम